मैं 35 साल की हूँ और मुझे हाथों पैरों में दर्द होता है, क्या मैं calcium ले लूँ डॉक्टर साहब? मेरा बच्चा दूध नहीं पीता, इसको calcium दें? मेरे फादर पैंसठ साल के हैं, चलने में बहुत दिक्कत है, घुटनों में बहुत दर्द है, calcium दे दीजिए डॉक्टर साहब। ये कुछ ऐसे सवाल हैं जो मैं रोज़ अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस में सुनता हूँ। तो क्या हम calcium लें या ना लें, इसी के बारे में आज जानेंगे। Welcome to health today. आज हम बात करने वाले हैं calcium और vitamin D लेने के फ़ायदे, नुकसान, क्या मैं लूँ, क्या मैं नहीं लूँ, लूँगा तो क्या होगा, नहीं लूँगी तो क्या होगा। एक कॉमन सोच जो सब लोगों की है वो ये है कि हड्डी या जोड़ का कोई भी इशू हो, calcium ले लीजिए, ठीक हो जाएगा। लाखों करोड़ों टन calcium हर साल पूरी दुनिया में बिकता है। लोग केमिस्ट के पास जाके या सुपरमार्केट में जाके calcium की टैबलेट्स लेते हैं, खाते हैं और ये उम्मीद करते हैं कि जो उनकी हड्डी और जोड़ों के मसले हैं वो उससे सॉल्व हो जाएंगे, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। दोस्तों, हमें ये बात समझनी होगी कि हमारा शरीर एक डायनामिक सिस्टम है, यानी कि आज मुझे calcium की रिक्वायरमेंट है या नहीं है, लेकिन कल अगर किसी वजह से मुझे फ्रैक्चर हो गया और मेरी हड्डी जुड़ने के लिए मुझे रिक्वायरमेंट हुई तो मेरी calcium की रिक्वायरमेंट बढ़ जाएगी। एक छोटा बच्चा है जिसको हाइट गेन करनी है, जो हाइट गेन करने वाला है, उसकी हड्डी ग्रो करनी है, उसको calcium की रिक्वायरमेंट ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू एक 25 साल का नौजवान जिसकी हड्डी बढ़ना पूरी हो चुकी है। एक ब्रेस्ट फीडिंग महिला, एक मदर जो अपने बच्चे को अपना दूध पिला रही हैं, उनकी calcium की रिक्वायरमेंट अलग है वर्सेस एक 35 साल की महिला जो अपनी फैमिली पूरी कर चुकी है। तो calcium कब लें, कब ना लें, कैसे लें? पहली चीज़, calcium बॉडी में जितनी ज़रूरत होती है बॉडी उतना ही एब्जॉर्ब करती है। अगर आप लेते भी रहेंगे तो जो फालतू calcium है वो सिर्फ वेस्ट में निकलता रहता है, आपकी बॉडी उसको एब्जॉर्ब ही नहीं करती। तो ये मिथ है कि मैं calcium ले लूँगी तो मैं ठीक हो जाऊँगी। अगर आपकी बॉडी को ज़रूरत होगी तो बॉडी एब्जॉर्ब करेगी, वरना नहीं करेगी। ऐसी कंडीशंस जैसी हमने अभी डिस्कस की, बढ़ते बच्चे, lactating females, pregnant females, old age females जिसके अंदर osteoporosis यानी कि हड्डियों की वीकनेस होती है, या कोई ऐसा इंसान जिसको फ्रैक्चर हो गया है और उसको फ्रैक्चर हीलिंग के प्रोसेस में calcium की और vitamin D की रिक्वायरमेंट ज़्यादा है, उनको जो calcium दिया जाता है उसको थेरेप्यूटिक डोज कहा जाता है। थेरेप्यूटिक डोज यानी कि थेरेपी, यानी कि इलाज के लिए जो ज़रूरत होती है। इसके अलावा जो दूसरी डोज होती है वो होती है मेंटेनेंस डोज। मेंटेनेंस डोज यानी कि एक नॉर्मल आदमी जो इनमें से किसी कंडीशन से नहीं जा निकल रहा है, क्या उसकी बॉडी को जो calcium की रिक्वायरमेंट है वो मेंटेनेंस डोज है।
आम तौर पे अगर आप हेल्दी खाना खा रहे हैं, आप प्रॉपर सनलाइट का एक्सपोजर है, आप बाकी तरीके से स्वस्थ हैं, आपको कोई diabetes नहीं है या और कोई ऐसी किडनी या लिवर की ऐसी बीमारी नहीं है, तो आपको एक्स्ट्रा calcium लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक और सवाल, डॉक्टर साहब calcium ज़्यादा लेने से मुझे किडनी में स्टोन तो नहीं हो जाएगा? सो लिटरेचर ऐसा साफ साफ बताता है कि जो किडनी या गॉल ब्लैडर में होने वाले स्टोन्स हैं वो 80 परसेंट स्टोन्स में calcium होता ही नहीं है, वो ऑक्सलेट स्टोन्स या किसी और चीज़ से बने हुए स्टोन्स होते हैं। सो, अगर आपको किडनी स्टोन ऑलरेडी एग्जिस्ट नहीं कर रहे हैं या गॉल ब्लैडर स्टोन ऑलरेडी नहीं है तो ऐसा नहीं होगा कि आप calcium लेंगे तो स्टोन बन जाएंगे। लेकिन अगर ऑलरेडी स्टोन्स एग्जिस्ट कर रहे हैं तो उनका साइज़ या नंबर बढ़ सकता है। तो अगर आपको ऑलरेडी स्टोन्स हैं तो आप अपने किडनी स्पेशलिस्ट या गॉल ब्लैडर स्पेशलिस्ट से डिस्कस करने के बाद ही calcium लीजिए। जो एक और जो क्वेश्चन आता है कि डॉक्टर साहब जो बाज़ार में आमतौर पे सुपरमार्केट में जो calcium मिलता है क्या मैं वो ले सकता हूँ या ले सकती हूँ? Answer is yes and no. Limited quantity में for limited number of days आप वो ले सकते हैं, वो एकदम सेफ़ है। लेकिन बहुत लंबा और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में calcium या vitamin D या फॉर दैट मैटर कोई भी न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट रिकमेंडेड नहीं है। आपके लिए क्या calcium की सही डोज है, कितना टाइम ड्यूरेशन आपको calcium लेना है, लेना भी है या नहीं है, या calcium के साथ और कुछ चीज़ें मैग्नीशियम, बोरॉन, कुछ और चीज़ें भी चाहिए। अगर आप इसके बारे में कोई सलाह या मशवरा करना चाहते हैं तो आप हमारे से दिए गए नंबर पे अपनी रिपोर्ट्स भेज के डिस्कस कर सकते हैं। हम आपको बताएंगे कि आपके लिए क्या सही है। Thank you.